इस वीडियो इस स्पॉंसर्ट बाय सर्माया.pk पाकिस्तान जौनली वेबसाइट वे यू कन फाइड आल दे इंफोर्मेशन एगार्डिंग पाकिस्तान स्टाउ एंड मूच्छेंज एंड मूच्यल फंड असलावनेकुम गाईज जैसे आपको बता है कि आजकल जो है स्टे जैसे लिए वडियो स्टाउट करते हैं तो मूच्यल फंड की परफ़ामस देखने के लिए हम सिंप्ली सर्माया.pk के अपर आएंगे इंदर मूच्यल फंड के अंदर आएंगे एदर हम आएंगे लिस्ट अफॉर्फ फंड इंदर इदर हम आएंगे तो हमारे पास सारे के पाकिस्तान में वेलिबल हैं और उनका क्या जो है रिटरंड चल रहा है ओ हो यह क्या यह तो पॉने चार सो फंड्स हैं तो गाइस इसमें घबराने की कोई बात नहीं है बजाए कि आप पॉने चार सो फंड्स को एनिलाइस करें सर्माया.pk ने आपके लिए यह भी बहुत जादा सहुलत कर दिया आपने सिंप्ली मूचल फंड्स के उपराने इधर आपने आने टॉप परफॉर्मिंग फंड्स के अंदर यहां जब आएंगे आपने सिंप्ली जो है केटेगरी सेलेक्ट करनी है हम लों देख रहे हैं मनी म और कुछ लोग होते हैं जिनको इससे कोई खास फरक नहीं पड़ता तो उस फरसे हम दोनों फंड्स को इनलाइस करेंगे तो यहां पर हम सबसे पहले आते हैं मनी मार्केट के अंदर यहां पर हम आते हैं तो हमारे पास जो है यह सारी की सारी option है कि हमने जो है पिछले एक द पॉलिसी रेट जो है गवर्मेंट ने स्टेट बंक ने जादा किया है तो सबसे पहले हम पिछले थर्टी देश का देख लेता है थर्टी देश के अंदर यह देखे हैं वहां पर आपने पूने चार्सों फंड्स अनलाइस करने थे यहां पर आपको टॉप 10 फंड्स जो है कि जतना पॉलशी रेट है तर चीजने पॉलशी है तॉअ उतना हुखता है उसने प्रोफि दिया सबसे कम रचब करोंड हता है वह सबसे कम प्रोफि कैश फंड ने यहें त्तॉप 10 फंड्स जिन्हों पिछले एक महीने के अंदर पिछले 2030 ने जहां अच्छा परफूंग को थो यहां थे ने यहांद के लिए वर फिरिचे अच्छे के निघ्टे इन वरे फर्ण की यह उले कोने फिर्ट्रいきます पिछन Deep तीन महिने के अंदर 19.72% दिया लेकिन पिछले एक महिने के अंदर जो है almost 21% जो है वो दिया तो उन्हें जिगों पर है वैसे यही टॉप के उपर लेक्सर मनी मार्केट 20 टॉप के उपर है पिछले 30 देस के अंदर भी with almost 21% profit rate और पिछले 90 देस के अंदर भी लेक्सर मनी मार्केट 20 टॉप है with almost 20% ठीक है तो यह आपके जेन के अंदर आ रहा हो कि यह जो है 1-2% का फरक क्यों है क्योंकि पिछले तीन महिने पहले जो policy rate था वो ओर था government ने recently policy rate बढ़ाया तो उस वरा से पिछले एक महिने के हमें 6 महिने पहले अगर हम चले आते हैं तब जो था policy rate उससे भी जादा कम था तो अगर हमनो 180 देस के ओपर चले आते हैं तो देखें 18% के ओपर जो है सबसे अच्छा फंट पर फॉर्फार्म कर रहे है इस लिस्ट के अंदर और पिछले 90 देस के अंदर भी मुझूद थे इस लिस्ट के अंदर को और किस ने जो है दोनों परफॉर्मेंस को कंभान करके सबसे अच्छा रिटर्ण दिये तो फर्स्ट के ओपर जो है लेक्शन मनी मार्केट फंट है जिसने 20.24% का रिटर्ण दि इसके बाद जो है अलहभी मनी मार्केट फंट है जिसने 19.89% का रिटर्ण दिये और एंड में ABL कैश फंट है जिसने 19.83% का रिटर्ण दिये तो यह टॉप 5 ऐसे फंट है जो पिछले 30 देस की लिस्ट के अंदर भी बेस्ट प्रफॉर्मिक फंट में मुझूद है और इसलामिक डेली डिविडेंट फंट ने दिये जिसने 19.24% का रिटर्ण दिये ठीक है और सबसे कम रिटर्ण दो दिये फैसल हलाल आंदरी फंट ने 18.56% का रिटर्ण दिये इस तरह अगर हम लों पिसले 90 देस की प्रफॉर्मेंस को मानिटर कर लेते हैं और देख लेते हैं उनके अंदर जो return की percentage होते ही वो थोड़ी सी कम होते है जो money market fund होते हैं उनके अंदर आपको थोड़ा सा ज्यादा profit मिलता है और जो शर्य कंप्राइंट होते हैं उनके अंदर आपको थोड़ा सा कम profit मिलता है एक और बार जाद रहे कि यह जितना ही profit है यह before tax है अगर आप file है यानिके आपना tax file करते हैं तो फिर आपका जो है first करेंगर आपको 100 revenue के उपर 30 वो मिल रहा है 100 revenue अगर आपको profit मिल रहा है ठीक है आपकी investment के उपर तो अगर आप file है आप tax file करते है तो 100 revenue में से 15 रुपे आके कटेंगे और 85 rupees आपको profit मिलेगा और अगर आप tax file नहीं है non file है यानिके और अगर आगो 100 रुपे का प्रॉफिट मिलता है तो फिर आपके 30 रुपे कटेंगे तो यह जो है 15 परसंट और 30 परसंट का जो है ациPass उक्ता सू Campaign यह तो यह बैसे जो प्रफॉर्म नी संटे की कर चेजरी है अदर और जैसे तो कि क्योंगे प्रभाइ법 काफी ख़िया टेजा नीचे जा रही है recommend करूँ है कि आप जो अपना 60% जो monthly investment budget है वो stock market में invest करें और 40% जो है इस तरह money market में invest करें यानि कि अगर आप चाह रहें कि मैने हर महीने जो है सिरफ 10,000 पे इंवेस्ट्मेंट करने हैं इंवेस्ट करने हैं 10,000 पे तो उस तोटाल आगा 15000 पे आपके बच रहे महीने के उस 15000 के अदर से आपने 5000 पे सीधे सीधे बैंक में सेफ कर लेने एमरजंसी के लिए और जो 10,000 पे बचेंगे उसमें से 6,000 पे आपने इंवेस्ट करने है स्टाक मार्केट में और 4,000 पे इंवेस्ट करने है आपने मूचल फॉंड के अंदर यहां से आगो काफी अच्छा रिटर्न मिलता है ठीक है बेशेक आफ 50-50 कर लें 50-50 आप करें जब आपकी थोड़ी एक लाग से उपर आपकी इंवेस्ट करते हैं चार पांस लाग इंवेस्ट करेंगे तो उससे आपको मंतली प्रॉफिट इतना होना शुरू हो देगा कि आप पैसा प्रॉफिट का मंतली प्रॉफिट है इसको निकाल के आप स्टॉक मार्केट में इंवेस्ट कर सकेंगे तो अगर तो आपका बजट कम है एक लाग से कम है फिर तो आप 60% स्टॉक मार्केट में इंवेस्ट करें और 40% जो इस तरह मुचर फंड के दर इंवेस् जाहें तो आप उठा के द्रमानी मार्केट से उसका प्रॉफित उठा के आप इन्वेस्ट करते रहें कि इस तर्फ जो है इन्वेस्ट करने का काफी सुनहरी मौक्त है बहुत गोलडन ऑपरचुनिटि क्योंकि सब्सक्राइब काफी नीची है यह वेस्ट दो से तीन की पी र तो इसलिए दस साल के बाद आपको बहुत हैंसम प्रॉफित होना शुरू हो जाएगा तो गाइज आज की वीडियो आपको कैसी लगए यह मुझे कमेंट सेक्शन में लाज ही बताएगा तुब तक आप मुझे कमेंट सेक्शन में आकर वीडियो के फीडबेक नहीं देंगे क कैसी लग रही है तो मुझे नहीं बता चलेगा कि मैंने किस ट्रॉपिक आपर वीडियो बनानी है कैसी वीडियो बनानी है तो मैं जितने भी वीडियो अप्रट करता मेरी आपसे हमबल रिक्वेस्ट है कि प्लीज उस पर लास्ट मीं कमेंट किया करें या निकि अगर किसी गलती मुझे भी होती है, अगर वीडियो के अंदर कोई misinformation चली जाती है मुझे, तो वो भी मुझे बताया करें, मुझे अंदर correct करके pin comment के अंदर बता दिया करूँगा या post लिखा दिया करूँगा, कि ये information मुझेड वीडियो में घलत होगी थी, असल में ये information है तक किली मुझे दीजिए अजाज़त, अल्ला हाफिज